प्यारे बच्चों, इस सेशन में आप सभी का स्वागत है। आइए आज हम कक्षा दसवीं के निर्देशांक ज्यामिति का अध्ययन करेंगे। पिछली कक्षा में आपने पढ़ा था कि एक तल में किसी बिंदु को निर्धारित करने के लिए हमें निर्देशांक अक्षों के युग्म की आवश्यकता पड़ती है। किसी बिंदु की y अक्ष से दूरी उस बिंदु का x निर्देशांक या भुज कहलाती है तथा किसी बिंदु की x अक्ष से दूरी उस बिंदु का y निर्देशांक या कोटि कहलाती है। X अक्ष पर स्थित किसी बिंदु के निर्देशांक x0 के रूप में होते हैं तथा y अक्ष पर स्थित किसी बिंदु के निर्देशांक 0y के रूप में प्रदर्शित किए जाते हैं। इस सेशन में हम दूरी सूत्र का अध्ययन करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। मान लीजिए कि दो बिंदु x अक्ष पर स्थित हैं जिनके निर्देशांक क्रमशः चार जीरो तथा आठ जीरो हैं। ये दोनों बिंदु x अक्ष पर स्थित हैं। इनको क्रमशः हम A तथा B बिंदु से डिनोट कर देते हैं। यह बिंदु A है तथा यह बिंदु B है। अब हम इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी ज्ञात करेंगे। इसके लिए हम यहाँ से इसको O मान लेते हैं और इन दोनों के बीच की दूरी को हम OA के रूप में प्रदर्शित करते हैं। इसी तरीके से हम बिंदु B की दूरी यहाँ से हम OB के रूप में प्रदर्शित करेंगे। अब हम बिंदु A और B के बीच की दूरी बड़े आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। यहाँ पे हम लिख सकते हैं ए बी बराबर ओ बी ऋण ओ ए। तो आप जैसा कि देख रहे हैं कि ओ ए के बीच की दूरी यहाँ पे चूंकि चार है, यहाँ से यहाँ तक की दूरी, और ओ और बी बिंदु के बीच की दूरी आप देख रहे हैं आठ है। हम यहाँ पर ओ बी का मान रखेंगे आठ और ओ ए का मान चार रखेंगे तो हमें प्राप्त होगा आठ ऋण चार बराबर चार। इस प्रकार से हम ए बी बिंदु के बीच की दूरी ज्ञात कर लेते हैं, जो कि हमें चार मात्रक के रूप में प्राप्त होती है। मान लीजिए कि एक शहर बी पूर्व की ओर 36 किलोमीटर दूर स्थित है तथा उत्तर की ओर 15 किलोमीटर दूर स्थित है।
अब हमें इन दोनों शहर के बीच की दूरी को ज्ञात करना है, तो हम इन दोनों शहर के बीच की दूरी को ज्ञात करेंगे। इसके लिए हम यहाँ पे देखते हैं कि एक समकोण त्रिभुज हमारा निर्मित हो जाता है और यदि हम इसे आधार लें और इसे हम लंब लेकर चलते हैं तो यहाँ पर हमें यदि कर्ण का मान ज्ञात हो जाता है तो इन दोनों शहरों के बीच की दूरी ज्ञात हो जाएगी। इसके लिए हम पाइथागोरस प्रमेय का उपयोग करते हैं। तो पाइथागोरस के प्रमेय के कथन के अनुसार किसी समकोण त्रिभुज में कर्ण का वर्ग अन्य दो भुजाओं पर बने वर्गों के योगफल के बराबर होता है। अर्थात इसे हम ऐसा कह सकते हैं, कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग। यहाँ पर हम मान रख देते हैं, कर्ण को हम ए बी से प्रदर्शित करते हैं, इसे हम लिखेंगे ए बी का वर्ग और लंब को हम यहाँ पे यदि ओ बिंदु दे देते हैं तो ओ बी से प्रदर्शित करेंगे ओ बी का वर्ग और आधार हमारा ओ ए है, इसे हम लिखेंगे ओ ए का वर्ग। अब यहाँ पे यदि मान रखते हैं तो देखते हैं हम कि ओ बी का मान रखने पर हमें पंद्रह की घात दो लिखना होगा और यहाँ पर ओ ए का मान छत्तीस की घात दो लिखना होगा। इस तरीके से हम देख रहे हैं कि पंद्रह की घात दो बराबर दो सौ पच्चीस होता है। इसी प्रकार से छत्तीस की घात दो बराबर बारह सौ छियानवे होता है और इसे हम योग कर देते हैं तो यहाँ पर पंद्रह सौ इक्कीस प्राप्त होगा। अब चूंकि यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ए बी के वर्ग का मान है, यदि हम यहाँ से वर्ग हटाते हैं तो इस पक्ष में वर्गमूल लगाना होगा, अर्थात पंद्रह सौ इक्कीस का वर्गमूल हम ज्ञात कर लेते हैं तो ए बी बराबर हमें प्राप्त हो जाएगा उनचालीस। तो यह जो बिंदु ए और बी के बीच की जो दूरी निकल कर आई है, यही हमारे दोनों शहरों के बीच की दूरी होगी। अब मान लीजिए कि किसी तल पर दो बिंदु स्थित हैं जिन्हें हम क्रमशः P तथा Q से डिनोट कर रहे हैं और इन बिंदुओं के बीच की दूरी हमें ज्ञात करना है। इनके निर्देशांक क्रमशः x1, y1, यहाँ पे हम लिख लेते हैं x1 और y1, और Q बिंदु के निर्देशांक x2 तथा y2 हैं। अब यदि हमें इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी ज्ञात करना हो तो हम इन दोनों बिंदुओं को आपस में मिला देते हैं इस तरीके से, और ये हमने मिला दिया और इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी हमें ज्ञात करना है।
सबसे पहले हम यहाँ पर इस मूल बिंदु को हम O से डिनोट करते हैं और यहाँ पे ओ एक्स पर P से एक लंब खींचते हैं इस तरीके से। इसी प्रकार से हम बिंदु Q से ओ एक्स पर एक लंब खींचते हैं। इन बिंदुओं को हम जो कटान बिंदु प्राप्त हुए हैं इन्हें क्रमशः R तथा S से डिनोट कर लेते हैं और यहाँ से पुनः हम P बिंदु से एक लंब ओ वाई पर खींचते हैं। इस प्रकार से ये हमने खींच दिया और अब हमें दिखाई दे रहा है कि एक समकोण त्रिभुज यहाँ पे बन गया। इस समकोण त्रिभुज पर ध्यान दें तो ये हमारा समकोण त्रिभुज बन रहा है, जिसे हम यहाँ पे बिंदु T से नामांकित कर देते हैं। इस प्रकार से समकोण त्रिभुज पी टी क्यू हमें प्राप्त हो जाता है। अब हम यहाँ पर ध्यान देंगे कि इनके बीच की दूरियाँ हमें ज्ञात करना है। यदि हम ये दूरियाँ ज्ञात कर लेते हैं तो पाइथागोरस का प्रमेय के कथन के अनुसार हम यहाँ पर इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी अर्थात पी क्यू का मान निकाल लेंगे। मान लेते हैं कि यहाँ पर x1 y1 इस बिंदु के निर्देशांक हैं, तब इस स्थिति में O से R के बीच की दूरी x1 होगी और इसी प्रकार से यहाँ पर O से S के बीच की दूरी हम देख रहे हैं कि x2 यहाँ पे निर्देशांक दिए गए हैं, तो ये दूरी x2 के बराबर होगी। अब यदि हम यहाँ पर इन दोनों बिंदु R तथा S के बीच की दूरी ज्ञात करें तो हमें x2 में से x1 को माइनस करना होगा, अर्थात ये दूरी हमारी x2 minus x one के बराबर प्राप्त होती है। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि बिंदु QT की यदि लंबाई ज्ञात करना है तो इसी प्रकार से जैसा कि हमने यहाँ पे मान ज्ञात किया है इसे भी ज्ञात कर लेते हैं। ये दूरी हम जान रहे हैं कि y1 के बराबर है और ये वाली दूरी y2 के बराबर है। इसका तात्पर्य है कि ये जो दूरी QT की है वह y2 minus Y one के बराबर हमें प्राप्त हो जाती है। इस प्रकार से हमने यहाँ पर PT तथा QT का मान निकाल लिया, क्योंकि आर एस पी टी के समानांतर है इसलिए इसका मान भी x2 minus x one के बराबर होगा। अब हम पाइथागोरस प्रमेय का उपयोग करेंगे। पाइथागोरस प्रमेय के कथन के अनुसार यहाँ हम देख रहे हैं समकोण त्रिभुज पी टी क्यू में पी क्यू का वर्ग बराबर पी टी का वर्ग धन क्यू टी के वर्ग के बराबर है। अब हम यहाँ पे मान रख देते हैं, तो यहाँ पी टी का मान यदि हम रखते हैं तो इसका मान होगा x two minus x one, तो इसे लिख देते हैं x two minus x one, और चूंकि इसकी घात दो लिखा है तो यहाँ पे हम दो लिखेंगे, और यहाँ पर फिर धन का चिन्ह लगा है, और क्यू टी का मान हम देख रहे हैं कि y two minus y one के बराबर है, तो इसे लिख देंगे y two minus y one, और इसकी घात भी दो लगा हुआ है। अब हम यहाँ पे देख रहे हैं कि पी क्यू के वर्ग के बराबर है। यदि हम यहाँ से वर्ग हटाते हैं तो इस स्थिति में हम देखते हैं कि पी क्यू बराबर होगा, यहाँ पर इस पक्ष में हमें वर्गमूल लेना होगा। यदि हमने पी क्यू का वर्ग हटाए हैं तो इसे लिखेंगे x two minus x one की घात दो धन y two minus y one की घात दो। अब ये जो मान प्राप्त हुआ है यही इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी का सूत्र होगा। अर्थात सूत्र हमारे पास निकल के आता है कि पी क्यू बराबर करनी x two minus x one की घात दो धन y two minus y one की घात दो। अब इस सूत्र को कुछ इस प्रकार से भी लिखा जा सकता है। इस सूत्र को हमने पी क्यू बराबर करनी x one minus x two की घात दो लिखा है और धन y one minus y two की घात दो लिखा है। इसे इस प्रकार से भी लिखा जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर यदि हम किसी ऋणात्मक संख्या हमें प्राप्त होती है तो उसकी घात दो करने पर हमें एक धनात्मक पूर्णांक ही प्राप्त होगा। अब यदि मूल बिंदु के निर्देशांक ज़ीरो ज़ीरो हैं, उस स्थिति में दूरी का सूत्र निम्न होगा। तो हमने देखा कि यहाँ पे यदि इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी ज्ञात करना है और इसके निर्देशांक एक्स वाई हों तथा यहाँ मूल बिंदु के निर्देशांक ज़ीरो ज़ीरो हों, उस स्थिति में यहाँ पर जो बिंदु ओ से पी तक की दूरी है वह होगी करनी एक्स स्क्वायर धन वाई स्क्वायर। तो इस प्रकार से हम दूरी के सूत्र का उपयोग करते हुए किन्हीं दो बिंदुओं के बीच की दूरी ज्ञात कर सकते हैं। अब चलिए इन पर आधारित कुछ प्रश्नों का अभ्यास करते हैं। यहाँ पर एक प्रश्न देखते हैं जिसमें लिखा हुआ है बिंदु दो तीन तथा चार एक के बीच की दूरियां हमें ज्ञात करना है। इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी ज्ञात करने के लिए हम सूत्र का उपयोग करेंगे। मान लीजिए कि यह बिंदु क्रमशः P तथा Q है, तो हम इन्हें ऐसा लिख देते हैं P दो तीन तथा Q चार एक, और यहाँ से हम बिंदु P को x1 तथा y1 के रूप में यदि डिनोट करते हैं तो x1 का मान दो के बराबर होगा तथा y1 का मान तीन के बराबर होगा। इसी प्रकार यहाँ पर यदि हम इसे x2 और y2 के रूप में लेकर चलते हैं तो x2 का मान चार होगा और y to का मान एक के बराबर होगा। अब हम दो बिंदुओं के बीच की दूरी के सूत्र का उपयोग करें तो हम जानते हैं कि दो बिंदुओं के बीच की दूरी का सूत्र PQ बराबर करनी x2 two minus x one की घात दो धन y two minus y one की घात दो होता है। अब यहाँ पे हम क्रम से x1, y1, x2 तथा y2 के मान रखेंगे। तो यहाँ देखते हैं कि मान रखने पर हमें इस प्रकार से यहाँ पे x2 का मान चार और x1 का मान दो रखेंगे, इसकी घात दो लिखना होगा तथा यहाँ पर y2 का मान हम देख रहे हैं एक है और y1 का मान तीन है, तो इसे एक ऋण तीन की घात दो लिखेंगे। अब यहाँ पे हम इसे सरल कर लें तो सरल करने पर यहाँ पर चार में से दो कम करेंगे तो दो की घात दो प्राप्त होगा। इसी प्रकार से एक में से तीन को कम करेंगे तो ऋण दो की घात दो प्राप्त होगा। यहाँ पर दो की घात दो बराबर होगा चार के और इसी प्रकार से ऋण दो की घात दो के बराबर भी चार के होगा और इन दोनों को यदि हम जोड़ लेते हैं तो हमें प्राप्त होगा करणी आठ। इसे हम ऐसा लिख सकते हैं चार गुणित दो और चार का वर्गमूल चूँकि हम जानते हैं कि दो होता है और इसे लिखेंगे दो करणी दो इकाई या मात्रक। इस प्रकार से किन्हीं दो बिंदुओं के बीच की दूरी हम ज्ञात कर सकते हैं। आइए अब यहाँ पर निर्देशांक ज्यामिति के अंतर्गत दूरी के सूत्र पर आधारित एक और समस्या देखते हैं, जिसमें हम देख रहे हैं क्या बिंदु तीन दो ऋण दो ऋण तीन और दो तीन एक त्रिभुज बनाते हैं। यदि हाँ तो बताइए कि किस प्रकार का त्रिभुज बनता है। जो बिंदु ज्ञात हैं इन्हें हम क्रम से पी क्यू आर मान लें, तब यहाँ पे पी का मान तीन दो, क्यू का मान ऋण दो ऋण तीन तथा आर का मान दो तीन होगा। अब हम यहाँ पर दूरी के सूत्र का उपयोग करेंगे, जिसमें पी क्यू बराबर एक्स करणी x two minus x one की घात दो धन y two minus y one की घात दो होता है। यहाँ पर हम मान रख लेते हैं, यदि क्रम से P तथा Q बिंदु के बीच की दूरी ज्ञात करना है तो हम यहाँ पे P Q के बीच की दूरी ज्ञात करेंगे और इसे लिखेंगे। यहाँ हम लिख देते हैं x2 का मान ऋण दो होगा और इसी तरीके से x1 का मान तीन होगा, तो ऋण तीन की घात दो धन y2 का मान यहाँ से ऋण तीन लिखेंगे। इसी प्रकार से y1 का मान दो लिखेंगे। इस प्रकार से इसे यदि हम सरल कर लेते हैं तो इसे हम आगे सरल करते हैं, इसे लिखेंगे ऋण दो ऋण तीन बराबर ऋण पाँच होगा, तो ऋण पाँच की घात दो धन यहाँ पर ऋण पाँच की घात दो लिखेंगे। कर लेते हैं तो सरल करने पर हमें प्राप्त होगा पाँच की घात दो बराबर पच्चीस होता है। इसी प्रकार से ऋण पाँच की घात दो बराबर भी धन पच्चीस होगा और इन दोनों का योग करेंगे तो हमें मिलता है करणी पचास।
इसका वर्गमूल निकालते हैं तो लगभग सात दशमलव शून्य सात के बराबर इसका वर्गमूल हमें प्राप्त होता है। इसी प्रकार से हम बिंदु Q तथा R के बीच की दूरी ज्ञात करेंगे तो इसे लिखेंगे QR बराबर करणी। यहाँ पे जैसा हमने दूरी के सूत्र से यहाँ मान रखा है, इसी प्रकार से इसको x1 y1, इसको x2 y2 यदि लेते हैं तो यहाँ पे x2 का मान 2 और यहाँ ऋण का चिन्ह, ऋण में यदि ऋण का गुणा होगा तो धन हो जाएगा और यहाँ धन दो की घात दो होगा। इसी प्रकार से यहाँ पे पहले y2 का मान तीन होगा और y1 का मान ऋण तीन, ऋण में ऋण का गुणा होगा तो धन तीन हो जाएगा। इसे हम यहाँ पे सरल कर दें तो दो और दो चार होगा और चार की घात दो बराबर सोलह होगा और इसी प्रकार से तीन बराबर छः होगा और छः की घात दो बराबर छः छः छत्तीस होगा, वन के बराबर होता है। और यदि इसका वर्गमूल निकालते हैं तो इसका वर्गमूल सात दशमलव दो एक के बराबर हमें प्राप्त होता है। अब हम यहाँ पर पी आर का मान ज्ञात करेंगे और देखते हैं कि पी आर यहाँ पे यदि एक्स वन वाई वन तथा इसे हम एक्स टू वाई टू के बराबर लेके चलते हैं तो यहाँ हम इसे दूरी के सूत्र के आधार पर लिख सकते हैं दो ऋण तीन की घात दो और इसी प्रकार से धन तीन ऋण दो की घात दो। इसे आगे सरल करते हैं तो दो में से तीन घटाने पर ऋण एक हमें प्राप्त होता है और ऋण एक की घात दो यदि करते हैं तो इसका मान एक के बराबर होता है। और इसी तरीके से यहाँ पर यदि तीन में से दो को कम करते हैं तो एक प्राप्त होगा और एक की घात दो बराबर एक ही प्राप्त होता है। इस प्रकार से यहाँ पे इनका योग कर दें तो करणी दो के बराबर हमें मिल जाता है और करणी दो का मान जैसा कि हम जानते हैं कि एक दशमलव चार एक के बराबर होता है। जानते हैं कि तीन बिंदु यदि त्रिभुज बनाते हैं तो तीन भुजाओं में से किन्हीं दो भुजाओं का योगफल तीसरी भुजा से अधिक होना चाहिए। तो हम देखते हैं यहाँ पे यदि हम सात दशमलव शून्य सात को एक दशमलव चार एक में जोड़ते हैं तो यह लगभग हमें आठ दशमलव चार आठ के बराबर प्राप्त हो जाता है, जो कि सात दशमलव दो एक से अधिक है। तो इस प्रकार से ये तीनों बिंदु एक त्रिभुज बनाते हैं और किस प्रकार का त्रिभुज बनाते हैं इसे भी हम चेक कर लें। यहाँ यदि या ध्यान दें आप तो PQ का मान करणी 50 के बराबर हुआ है, हमें PQ का मान करणी 50 के बराबर प्राप्त हुआ है तो इसे हम PQ की घात दो लिख सकते हैं। धन इसी प्रकार से यहाँ पे PR का मान हमें करणी दो प्राप्त हुआ है तो इसे हम लिखेंगे PR की घात दो और इसी प्रकार से हम देख रहे हैं कि क्यू आर का मान हमें करनी बावन प्राप्त हुआ है तो क्यू आर की घात दो इसे लिखा जा सकता है। तो यदि हम इसका मान रखते हैं क्रम से, यहाँ पे करनी पचास की घात दो लिखेंगे तो यहाँ पे पचास प्राप्त होगा और इसी प्रकार से पी आर का मान हम देख रहे हैं करनी दो है, उसकी घात दो करते हैं तो दो प्राप्त होगा और यहाँ पे क्यू आर का मान करनी बावन है तो इसका वर्ग करने पर बावन प्राप्त हो जाता है। और इसे यदि हम सरल करते हैं तो पचास और दो बावन हमें प्राप्त होता है और दोनों पक्ष में हम देख रहे हैं कि बावन हमें प्राप्त हो गया। अब इस प्रकार से यदि ये पी क्यू का वर्ग धन क्यू पी आर का वर्ग बराबर क्यू आर के वर्ग के प्राप्त होता है तो हम कहेंगे कि यह एक समकोण त्रिभुज निर्मित करता है। चूँकि हम जानते हैं कि यहाँ पर यदि पाइथागोरस के विलोम के अनुसार यदि कर्ण का वर्ग अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योगफल के बराबर है तो यहाँ पे जो बनने वाला एक कोण होगा वह नब्बे अंश का होगा। तो इस प्रकार से यहाँ जो कोण P का मान नब्बे अंश के बराबर हमें प्राप्त होता है, इसीलिए त्रिभुज है एक समकोण त्रिभुज बनेगा। चलिए अब दूरी पर आधारित एक और समस्या को हम सरल करते हैं, जिसमें हम देख रहे हैं कि x और y में एक संबंध ज्ञात करना है ताकि बिंदु x, y बिंदुओं सात एक और तीन पाँच से समदूरस्थ हों। मान लेते हैं कि पी एक्स वाई बिंदु ए सात एक और बी तीन पाँच से समदूरस्थ हैं। अतः हम ऐसा कह सकते हैं कि ए पी बराबर बी पी हमें ज्ञात है और जैसा कि हम जानते हैं कि दो बिंदुओं के बीच की दूरी का जो सूत्र है, दूरी बराबर करनी x two minus x one की घात दो धन y two minus y one की घात दो होता है। तो इस सूत्र का उपयोग हम करेंगे और यहाँ पे हम ए पी और बी पी के बीच की दूरी हम लिखेंगे। तो देखिए यहाँ पे ए पी का मान यदि लिखते हैं तो ये बिंदु हमारा ए सात एक है और पी बिंदु एक्स वाई है, तो इसे हम कुछ इस प्रकार से लिख सकते हैं। बिंदुओं के बीच की दूरी के सूत्र के आधार पर हम बिंदु ए पी के बीच की दूरी यहाँ पे लिखेंगे। यदि हम क्रमशः इसको एक्स वन वाई वन तथा एक्स टू वाई टू के रूप में मान के चलते हैं तो इसे लिखा जा सकता है करनी, यहाँ पे हम लिखेंगे एक्स ऋण सात की घात दो और धन, इसी प्रकार से वाई ऋण एक की घात दो। अब यदि बिंदु B तथा P के बीच की दूरी हम लिखेंगे x ऋण तीन की घात दो धन, यहाँ पे लिखेंगे y ऋण पाँच की घात दो। अब जैसा कि आप देख रहे हैं कि दोनों पक्षों में वर्गमूल लगा हुआ है, तो दोनों पक्षों से वर्गमूल हटाने पर इसे हम ऐसा सरल कर सकते हैं।
इसे हम लिखेंगे x ऋण सात की घात दो धन y ऋण एक की घात दो बराबर x ऋण तीन की घात दो धन y ऋण पाँच की घात दो। अब आप इसे सरल कर दीजिए। तो सरल करने पर हम पाते हैं कि यहाँ पे x ऋण सात की घात दो अर्थात a ऋण b के वर्ग के सूत्र से हम इसे लिखेंगे a का वर्ग धन b का वर्ग ऋण दो ए बी। तो इसे आप लिखिए x की घात दो धन साथ ही साथ ही एक उनचास और ऋण चौदह एक्स। इसी प्रकार से इसे हम लिखेंगे y की घात दो धन एक की घात दो अर्थात एक और इसी तरीके से ऋण दो वाई। अब बराबर हम इसको भी लिख सकते हैं, तो x को हम लिखते हैं x की घात दो धन नौ ऋण छः एक्स। इसी प्रकार से y ऋण पाँच को हम लिखेंगे y की घात दो धन पच्चीस ऋण दस वाई। अब यदि हम यहाँ पर ध्यान दें तो दोनों पक्षों में x की घात दो है, एक धनात्मक है और इधर भी धनात्मक, यदि इधर पक्षांतर करते हैं तो दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे। तो x की घात दो को हम आपस में कैंसिल कर देते हैं। इसी प्रकार से y की घात दो वाले पद को आपस में कैंसिल कर देते हैं क्योंकि पक्षांतर होकर ऋणात्मक हो जाएगा जिससे वो कैंसिल हो जाएगा। अब यहाँ पे यदि हम x और y वाले पदों को एक तरफ ले आते हैं, उनको एक तरफ ले जाएं तो जो बड़ी संख्या है उस यदि यहाँ ऋणात्मक देख रहे हैं तो इसका पक्षांतर उधर कर देते हैं तो धन चौदह एक्स और ऋण छः एक्स। इसी प्रकार से यहाँ पर ऋण दस वाई और ये दो वाई का उधर पक्षांतर करते हैं तो धन दो वाई होगा। और इसी तरीके से यहाँ पे उनचास धन एक के तरफ हम नौ और पच्चीस का यदि पक्षांतर करते हैं तो ऋण नौ ऋण पच्चीस होगा। अब इसे हम सरल कर लें तो सरल करने पर हम पाते हैं कि यहाँ पे चौदह में से छः एक्स को यदि कम करते हैं तो चौदह में से छः एक्स को कम करने पर आठ एक्स हमें प्राप्त होता है। इसी प्रकार से ऋण दस धन दो वाई बराबर ऋण आठ वाई हमें मिल जाता है। और यहाँ पे उनचास और एक पचास हो जाता है। पचास में से हम यदि चौंतीस को कम करते हैं यहाँ पर सोलह प्राप्त होता है। यदि हम इस समीकरण में आठ का भाग देते हैं तब हमें मिल जाता है यहाँ पर x ऋण y बराबर दो। यही x तथा y में वांछित संबंध होगा। अब चलिए यहाँ पे एक और समस्या इसी प्रकार की यहाँ देखने को मिलती है। जैसा कि यहाँ देख रहे हैं x अक्ष पर वह बिंदु ज्ञात करना है जो दो ऋण पाँच ऋण दो नौ से समदूरस्थ हैं, अर्थात समान दूरी पर स्थित हैं। यहाँ पे हम मान लेते हैं x अक्ष पर स्थित बिंदु के निर्देशांक p x zero होंगे तथा यदि हम दिए गए बिंदु को क्रमशः a तथा b मान लेते हैं इस स्थिति में प्रश्न के अनुसार चूंकि दोनों बिंदु समान दूरी पर स्थित हैं तो इसे हम लिखेंगे पी ए बराबर पी बी। अब यदि यहाँ पे दूरी के सूत्र का उपयोग करते हैं तो इसे हम लिखेंगे करनी x two minus x one की घात दो धन y two minus y one की घात दो। मान रखने पर हम पाते हैं पी ए का मान यदि रखते हैं तो इसे हम लिखेंगे करनी X two minus x one अर्थात P तथा A बिंदु आप देख रहे हैं यहाँ पे x0 तथा A दो ऋण पाँच है, तो यहाँ हम लिखेंगे x ऋण दो की घात दो धन, इसी प्रकार से यहाँ पे y के स्थान पे ज़ीरो यदि रखते हैं तो ज़ीरो ऋण पाँच, ऋण में ऋण का गुणा करते हैं तो धन हो जाता है, ज़ीरो धन पाँच की घात दो होगा। अब यदि PB का मान रखते हैं तो यहाँ हम पाते हैं x ऋण ऋण दो होगा तो यहाँ पे धन दो हो जाएगा और इसकी घात दो लिखेंगे, धन का चिन्ह लगाएंगे और शून्य ऋण नौ लिखेंगे तो ये ऋण नौ की घात दो होगा, या इसे हम लिख सकते हैं शून्य ऋण नौ की घात दो। जैसा कि हम देख रहे हैं कि दोनों पक्षों में वर्गमूल लगा हुआ है, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर यहाँ से वर्गमूल हट जाएगा और इसे हम लिख देंगे x ऋण दो की घात दो धन पाँच की घात दो बराबर x धन दो की घात दो धन ऋण नौ की घात दो। अब यदि इसे हम सरल करते हैं तो सरल करने पर हम पाते हैं ए ऋण बी की घात दो का सूत्र लगाएं तो यहाँ पर ए का वर्ग ऋण दो ए बी धन बी का वर्ग, या इसे ऐसा लिख सकते हैं x की घात दो धन चार ऋण में यहाँ पे लिखेंगे चार एक्स धन पाँच की घात दो को हम लिखेंगे पच्चीस बराबर, यहाँ पे हम x धन दो की घात दो अर्थात ए धन बी का सूत्र लगा दें वर्ग का, तो हम पाते हैं कि ए का वर्ग अर्थात x का वर्ग होगा धन बी का वर्ग अर्थात चार हो जाएगा यहाँ पे, और दो ए बी अर्थात चार एक्स के बराबर होगा। अब यदि ऋण नौ की घात दो को लिखते हैं तो नौ नौ इक्यासी होता है, यहाँ पे हम इसे लिख देते हैं। अब यदि हम यहाँ पर ध्यान से देखें तो यहाँ पर x की घात दो और यहाँ पर भी x की घात दो है, और x और बगैर x वाले पक्ष जो अचर पद हैं उनको एक तरफ कर दें, तब इस स्थिति में हम देखते हैं यहाँ पे एक्स स्क्वायर ऋण चार एक्स और इस एक्स स्क्वायर का पक्षांतर इधर करेंगे तो ऋण एक्स स्क्वायर और चार एक्स का इधर पक्षांतर करेंगे तो ऋण चार एक्स होगा, और यहाँ पे चार धन इक्यासी लिखेंगे और इसी प्रकार से चार और पच्चीस का इस तरह पक्षांतर कर दें तो ऋण चार ऋण पच्चीस होगा। धन एक्स स्क्वायर से ऋण एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाता है और ऋण चार और ऋण चार एक्स बराबर हमें प्राप्त होता है ऋण आठ एक्स के बराबर। और इसी तरीके से इसे हम सरल कर दें तो यहाँ पे धन चार और ऋण चार कैंसिल करने पर इक्यासी ऋण पच्चीस शेष बचता है, जिसमें से हम सरल करेंगे तो इक्यासी में से पच्चीस को कम करने पर छप्पन प्राप्त होगा। यदि हम आठ का पक्षांतर कर दें और ऋण का भी, तब यहाँ से x बराबर हमें मिल जाता है छप्पन बटे ऋण आठ, और यहाँ कैंसिल करने पर हम पाते हैं कि x का मान हमें ऋण सात के बराबर प्राप्त हो जाता है। इस प्रकार से हम उस बिंदु को प्राप्त कर लेते हैं। अतः वह बिंदु P x zero, x के स्थान पे हम ऋण सात लिखेंगे और यहाँ पे शून्य लिखेंगे, ऋण सात शून्य होगा। तो हमने देखा कि यहाँ पर हमें वह बिंदु ज्ञात करना था एक्स अक्ष पर, तो वह बिंदु हमारा P ऋण सात ज़ीरो प्राप्त होगा।